को दों अपने करूप कि हाई एक अज मेरे तुन आगपाल आज आपके लिए को जूए सॉक्स लेपेंगे बिल्कुल जो बजार में आपको जो आप बजारी सॉक्स लेते है बेसे क्लिव नॉर्मल सॉक्स लेते हो कॉटन की fix और लुए ले कॉटन की सॉक्स लेते हो तब वहां पर इस तरीके से मिलती है बाकी यह जो है मैं आपको बता दू इंडियन साइज जिसका 7 और 8 होगा पैर का 7 & 8 उसको आ जाएगी और मैं सेंटीमीटर में आपको इसको थोड़ा सा नापके बता देती हूं कि यह कितने उसके पैर को जो है आप यह देखेंगे यह यहां से लेकर यहां तक है 22 सेंटीमीटर जिसका भी पैर का जो नीचे का हिस्सा है वो होगा उसे यह आराम से जो है आएगी बाकी आगे स्टप बे स्टप मैंने आपको बताया कि आप इसे किस तरीके से बनाएंगे देखिए ऐसे दिख रही है यह यह देखेंगे आप और जब आप इसको इस तरीके से रखोगे तो यह ऐसे दिखेंगे और इसको जो है मैंने कहीं भी सिलाई नहीं की है चार सिलाईयों से बनाया है आप चाहे तो दो सिलाई से भी बना सकते है लेकिन फिर साइड में जो है सिलाई आएगी बाकी आप इसे से दो से भी बना सकते हो और चार से भी बना सकते हो चार से इसलिए अच्छी लगती क्योंकि कहीं भी कोई सिलाई आपको यहां पर दिखती नहीं है तो चले फिर देखते हैं इसे हम किस तरीके से बनाएंगे तो देखे यह जो है नॉर्मल वर्दमान की फोर प्लाई की बूली है आप देखेंगे देखें इस तरीके से है और इसे जो है मैं क्या-क्या चीज़े चाहिए क्योंकि आपको मैं यह जो है जेंट सॉक्स दिखाने जारी हूँ वो भी बंद जिसमें कोई सिलाई नहीं आएग सकते हैं आप सर्कूल नीडल अगर आपके पास छोटी होगी तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं जैसे देखें यह होती है तिस फॉर्टी सेंटी मीटर चाली सेंटी मीटर की आप यह भी यूज़ कर सकते हैं जुराब के लिए और यह छोटी वाली भी यूज़ कर सकते है तो चलिए देखिए कैसे दिखाती हूं कि किस तरीके से अब हम उससे बनाएंगे अब मैंने यहां पे जो है आप देखेंगे नॉर्मल सलाई पे 48 फंदे डाले हैं जेंट सॉक्स नॉर्मल सॉक्स बना रही हूं सेवन नंबर का शूज आता है जिनके लिए मैं बना रही हूं बाकी मैं आगे आपको इसको नापके भे बताऊंगी कि इसकी जो नीचे का तलवा होता है कितना होगा ताकि आप उस हिसाब से अपने अपने सब के लिए बना सके अब देखें यह जो है 48 फंदे डाले हैं इनको इस उतारेंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, यह पहले मैं डालूँ इसमें बारा फंदे, दो, दो, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा यह देखें, दो, दो, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, यह बारा डालिए, अब दूसरी उठाई, उसमें बारा डालूँ गे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, और यह बारा, अब यह 24 फंदे जो बचे हैं व कि यह देखिए डाल लिया अब सबसे पहली बात एक और सलाई हमें चाहिए होगी जिससे हम जो है बुनेंगे आप बड़ी से भी कर सकते हैं आप धहन से दिखए गा रखणा किस तरीके से यहीं बे अगर आपकी गड़बड़ी हो गई तो यह ट्विस्ट होजाएगा इस तरीके से यह ऐसे है यह सारे आपको उल्टे दिख रहे हैं देखें यह और यह है सही से रखना है बनाते हुए हम से बना लेंगे फिर तो बनाते वे पत्न अपने आप जो है वो सही से आ जाएगा तो यानि कि हमें इस तरीके से करना है यह यह जो जहां पर हम फंदे डालते देखेंगे आप एक जा रहे हैं यह इसका सीधा पॉर्षन है तो यह बाहर की तरफ रहेगा और जो उल्टा वाला यह लिया और इससे आपने पहला फंदा बुल लिया बस पहला फंदा थोड़ा टाइट रखेगा ताकि यहां पर आपके गैप ना आए यह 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 हो गया टाइट देखेंगे आप अब एक सीधा बनाया अब एक उल्टा फिर एक सीधा एक उल्टा, स्टार्टिंग पॉइंट हमारा ये रहेगा ये उल्टा, फिर ये सीधा ये देखिए, ये हो गया, ये लाइन आपकी ऐसे पूरी होगी अब पलट के ये वाली लाइन भी वैसे ही करनी है तो यहाँ पे आपका लास्ट फंदा उल्टा बना है तो अब यहाँ से स्टार्टिंग वाला फंदा सीधा बनेगा बस जहाँ पे आप जोड रहे हो, वहाँ पे थोड़ा सा हाट टाइट रखिएगा वही करम वही है, एक सीधा, एक उल्टा एक सीधा, एक उल्टा अब यह देखिए, यहाँ पे भी लास्ट फंदा उल्टा है अब यह सलाई एक और बच्ची हमारी, जब यह तीनों हम कर लेंगे, तब हमारी एक लाइन पूरी हो जाती है तो देखिए, यह भी हम वही करेंगे, यहाँ पे पहला पंदा सीधा ही बनेगा, क्योंकि यह उल्टा बना है एक सीधा, एक उल्टे का क्रम देखिए, यह बन गया, अब पूरी लाइन होगी, तीनों को मिलाके एक लाइन हो जाती है अब यही फिलहाल आपने दोहराते वे जाना है, हमने यही बॉर्डर जो है, बनाते वे जाना है इसी तरीके से, एक सीधा और एक उल्टा है, एक सीधा, फिर एक उल्टा यह दिखी, आठ लाइन्स का मैंने ऐसे बॉर्डर बना लिया है, अब आपने क्या करना है, अब हमें इसे सीधे सीधे बनाते वे जाना है, अट लीस्ट यहां से लेकर उपर छे इंच तक मैं इसे अब सीधा सीधा, मतलब यह तो मेरा एक इंच का हो गया, पाच इंच मैं इसमें, अब इसे ऐसे सीधा बनाऊंगी, अब बॉर्डर नहीं बनाऊंगी, अब इस तरीके से सीधा सीधा बनाऊंगी, ऐसे अब यह देखिए, यह जो है, छे इंच लंबा मैंने किया है, छे से सवा इंच के आसपास है, यह लेंग तो देखिए आप अपने इसाब से जितनी आपने लंबी रखनी होगी, उस इसाब से कीज़ेगा, यह देखेंगे आप इस तरीके से किया है, अब इसकी जो है मैंने हील बनानी है अब हील बनाने के लिए देखिए कैसे करूँगी यह जो मैंने 22 फंदे रखे हैं 24 फंदे रखे हैं क्योंकि हम हाफ एंड हाफ में हील बनाते हैं यानि कि मेरे पास 48 फंदे हैं बारा सलाईया अटलिस्ट वो बनानी है, देखें, दो सलाईया कैसे करूँगी ये देख लीजेगा, पहला फंदा तो ऐसे, ये बुना आपने, ये सारे फंदे हमने बुने, सीधी लाइन, ये देखें, ये बनाया, अब पलट लीजे, यहीं पर, और इसी को बनाना है, इन दो को हमें यहीं बनाना है, अब कैसे बनाना है, देखें, पहला फंदा उतारूँगी, जान से देखेंगा, और दूसरा उल्टा बनाऊँगी, ये उतारूँगी, ये उल्टा बनाऊँगी, एक उतारूंगी, मिना बुने में एक उल्टा बनाऊंगी सारी लाइन ऐसे करूंगी, एक उतारूंगी, एक उतारूंगी, एक बनाऊंगी यह देखिए लास्ट पर आगे अब यहीं पर पलट लीजिए अब सीधी लाइन जो करनी है पहला पंदा मैं उतारूंगी और बाकी लाइन सीधी बनेगी सारी कि यह दहिए यह आगे पलट लीजिए फिर वरी पहला उतारूंगीं दूसरा बननेगी फिर यह उतारोंगी यह बननेगी यह उतारूंगी यह बननेडे यह िए लाइन शारी आपने ऐसे ही करनीया है अब ये देखे दो लाइन्स जो मैंने आपको बता है वो रिपीट करती हुए गई हूँ मैंने 24 लाइने बनाई है टोटल में 24 एक साइट बारा इस तरीके से है ये देखे जो दो लाइन्स बता है अब ये बता दूँ आपको कि मैंने इस तरीके से बनाने का जो उल्टे में उता रहा है वो क्यों बताया क्योंकि इस से हमारी हील जो है थोड़ी सी मजबूत बनती है आप देखेंगे बिल्कुल टाइट बनी है और ये थोड़ा सा डीला होता है अगर हम ऐसे बनाएंगे थो ये छे बना लिए अब बारा में से जो है मैं 11 बनाओंगी एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौँ दस और ये ग्यारा अब यहां पर दो दो चार पांच छे साथ फंदे हैं साथ में से मैं देखेंगे दो फंदों को दो का ऐसे करूंगी अब पल्टूंगी अब यहां से भी ग्यारा पंदे बनाओंगी एक उतारूंगी फिर दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस और ये ग्यारा दो दो चार पांच छे साथ फंदे हैं इन दो को दो का एक करूंगी ऐसे देखेंगे इस तरीके से फिर पल्ट लूँगी अगेर यह उतारा फिर वही दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस और ये ग्यारा अब ये और इसके साथ वाला फंदा दो का एक फिर पल्ट लिया आपने वहीं ग्यारा फंदे बनाएं और वहां से दो का एक कर दिया अब सारे पंदे साइड के जब तक खतम ना हो जाए आपने ऐसे ही करते हुए जो है जाना है कि यहां से तो यह लास्ट वाला पंदा खतम हो गया इससे इस तरफ से एक पंदा बचा हुआ है यह किया आपने यह देखें। यह है ऐससे अब सारे 이न पंदे आपके पास साइड के खतम हो गए शिर्फ आपके पास 12 बचे हैं और इस तरीके से आप देखेंगे हेल आए एय देखें। अब यह जो फंदे है यह हमने उठाने है यहां से आपके पास देखे साइड के खतम हो गए सिरफ आपके पास बारा फंदे बचे हैं और इस तरीके से आप देखेंगे लाई एक अब यह जो फंदे हैं यह हमने उठाने हैं यहां से तो पहले तो यह लाइन पूरी सीधी बनाऊंगी इस तरीके से यह बनाए आपने अब यहां से जो है मैं फंदे उठाओं यहां से मैं एक एक करके इस तरीके से देखें यहां पर देखेंगा आपको गैप मत छोड़िएगा इस तरीके से ऐसे एक दो तीन चार पाँच छे साथ आट नौ तात ग्यारा अब देखेगा यह 11 फंदे उठे हैं यहां पे और gap न आए उसके लिए आप यहां पे एक फंदा इसको ऐसे twist करके उठा सकते हैं ताकि हमारे जो है छेद न आ यहां पे यह देखें यह 12 फंदे उठके यहां अब यह तो हमारा जो first हमने 24 फंदे रखे थे रखे थे वूट आपने बनाने है इनहें और पिर यहां से भी फंदे उठाने है उतने ही फंदे उठाएंगे जिंफकने हमे यहां बनाने थे पहले हrator आपने आ लेते हैं यह हमारे जो 24 फंद एक्स्ट्रा सामने थे यह वो है अब यह देखे यह है यहां भी उतने ही फंद उठाऊंगी जितने यहां उठाए थे अब यह जो आपको दिख रहा है यहां पर मैं थोड़ा सा इसे जो है ट्विस्ट करके उठाऊंगी फंद ऐसे डाला आपने और इस तरीके से निकाला यह तो यह ट्विस्ट कर लिया बेसिकली मैंने ताकि यहां पर छेद ना आए फिर यह हो गया यह देखे तीन चार उतने ही उठाएंगे जितने वहां से उठाए थे अजय करएंगे अजय के अना में पर छेद करते यह तो यहन Marx changing सेंटर के, यहां से छे फंदे मैं इसी में लोगे, देखिए, यह ऐसे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, तो देखेंगे अब इस तरीके से हाऊ ता कि यह है यह है यह है, यह हील है, तो यह बैक से नीचे से पीछे का साइड आ रहा है यह देखेंगे आप ऐसे अब करना क्या है अब हमारे पास फंदे जाधा हो गए हमारे पास पहले चार पांट छे साथ आठ नौ अठारा और अठारा होते हैं 36 और चौबश आपके पास जो है इस समय 60 फंदे हो गए 18 एन 18 36 और 24 हो गया आपको 60 फंदे हैं और हमारे पास जो स्टार्टिंग में थे वो 48 फंदे थे अब 60 फंदे हैं तो मुझे फंदे कम करने हैं मुझे उतने ही फंदे लाने हैं जितने फंदे मैंने पहले रखे थे 48 फंदे अब कम कैसे करूँगी वो देख लीजेगा आप जो दो लाइने बतानी जारी हूँ उनी को आपने दोराते वे जाना है अब हमारा स्टार्टिंग पॉइंट आप अगर देखेंगे तो हमारा जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो यहां से माना जाएगा आप देखे कैसे यह जो है अब घटाओंगी किस तरीके से वो बत कि स्टार्टिंग हमारी यहां से होगी गटाने की पहला फंदा तो बनाऊंगी अब दूसरा फंदा ऐसे उतार के सीधा करूंगी ध्यान से देखेगा और फिर इन दोनों को मैंने दो का एक कर देना है यहां पर अब यह सारे फंदे सीधे बनेंगे अब देखे यह वाले फंदे भी सीधे बनेंगे यहां पर दो का एक होगा यह देखे यह तीन स्टिच है इन में से इन दो को मैं दो का एक करूंगी और इसे बनाऊंगी अब देखे एक रोज में तो मैंने डिक्रीज किया है जहां जहां पर बताया अब यह वाली लाइन करने के बाद अब यह जो तीन लाइने हैं हमें सीधी करनी है इसमें हमें गटाना नहीं है याने की एक में गटाना है एक लाइन में नहीं गटाना है अब यह लाइन तो हम हमें प्लेन करनी है और एक में हमें गटाना है यह आपको फिलहाल रिपीट करते वे जाना है जब तक आपके पास आपके 48 स्टिचे यह जितने भी आपने रखे होंगे वह नहीं आ जाते तब तक हमें यह दो रोज को रिपीट करते वे जाना है और उसके बाद जो है हम नीचे का हिस्सा जो होता है वह प्लेन बनाएंगे जैसे हमने यह वाला पॉर्ष्ण बनाया अब देखे यह वाली लाइन हमारी प्लेन हो गई अब यह बनाने के बाद फिर से डिक्रीज करना है यानि कि एक लाइन में कर रही हूं एक लाइन में नहीं कर रही हूं यह हो गया अब फिर से डिक्रीज करूंगे यह लाइन पूरी सीधी बनाने के बाद यहाँ पर फिर से वही डिक्रीज का पॉर्ष्ण वही रहेगा पहला बनाया दूसरा उतार के आपने सीधा किया और इन दो फंदों को दो का एक बनाया और फिर सारा यह जो है लाइन पूरी यह वाला निडल सीधे बनाया अब यह जो मैं बता रही है उसे शेप बहुत अच्छे आती है अपने बाजारी जो जुराब देखे होंगे उनकी उसी तरीके की एक्जैक्ली शेप या इस लिए इस तरीके से मैं आपको बता रही हूं अब यहां पे भी यहां पे गटाना है वही इस वाली असमें निडल हम शे appli अक्रेटि मैं यहां पूरी है यहां से हुई टी यहलud में हैं आप यह वाली पहले लाइन करने के बाद हमारी लाइन पूरी होती है, यानि कि हमारी स्टार्टिंग यहां से हुई थी, इसलिए ये लाइन पूरी करने के बाद हमारी लाइन पूरी हो जाएगी, और उसके बाद वाली लाइन हमने बिना गटाए हुए सीधी बनानी है, तीनों सलाईयां, और उसके बाद फिर से गटाना है, यानि कि एक बार एक पूरी सलाईयों में मैं गटा रही हूं एक में नहीं गटा रही हूं इस चीज का ध्यान रखिएगा यह देखिएगा अब यह आप करते वे जाएगा जब तक कि आपके पास 48 फंदे आ जाएंगे तब तक करना है और उसके बाद हम जिस तरीके से यह बना रहे थे वैसे ही प्लेन बनाएंगे जो पैर का नीचे का हिस्सा होता है वो बनता वा जाएगा अभी तो फिलहाल पहले ह हमने गटना है 48 서s लाने है अब यह चेद्न आपका लंबा होगा पैर के नीचे का तलवा वो बनाना है उसके बाद blessing सामने का जो पंजा होता है वह कैसे बनाएंगे मैं उसके बाद बताऊंगे फिल्हाल हम इसको पहले गटाते वे जो है जाते हैं अब यह लाइन तो सीधी करनी है इसके बाद फिर गटाना है अब यह देखे यह मैंने इस तरीके से इतना बना लिया पांच इंच के आसपास है जहाँ हमने गटाई बंद की थी यहाँ से जो प्लेइन बनाया पांच इंच है यह आप देखे अपने अपने पैरों के इसाब से बनाईएगा अब starting mode पे आई हूँ, अब हमने इसका toe बनाना है, यह तो आपने heel बना ली, आप toe किस तरीके से बनाएंगे देखें, यह यहाँ पे 24 फंदे हैं, यहाँ दोनों मिलाके 24 फंदे हैं, अब किस तरीके से करेंगे यह देख लिजेगा, जो मैं दो line अभी बताने जा रही हूँ, वही आपने जो है repeat करते वे जानी है, आप देखें, यह किया, यहाँ पे जो यह दो फंदे दिख रहे हैं आपको, इसे पहले को सीधे की जिगा, इन दो को आपने दो का एक करना है, इस तरीके से, यह किया, फिर last के दो फंदों तक आपने सीधा बनाना है, लाँ से जास तरीको से, यह दो चासी भीज ही है, कि यह दिखिए जो लास्ट के दो फंदे हैं इन्हें भी आपने यहां से ऐसे दो का एक करना है यह तो इस लाइन में आपने दोनों साइड से कर लिया पलट के कि यह बैक साइड है तो यहां भी हम स्टार्टिंग और एंड में वैसे ही करेंगे इसे सीधा किजेगे उतारके और इसे और दूसरे फंदे को दो का एक करना है यहां पर भी थोड़ा सा हाथ टाइट रखेगा यहां पर यह किया और बाकी फंदे इस वाली सलाई के सीधे बन अब इस वाली सलाई के भी यह सीधे बनांके सिर्फ लास्ट के दो फंदों को अपने दो का एक करना है यह देखिए लास्ट में आ गए यह दो फंदे है इन्हें आपने जो है इस तरीके से दो का एक करना है अब क्या करना है देखिए यह हमने पहले तो यहां दो का एक किया फिर यहां किया अब एक लाइम तीनों की पूरी सीधी जाएगी उसमें हम घटाएंगे नहीं ऐसे य यहां हम गटाएंगे नहीं तो आपने इस तरीके से यह लाइन पूरी सीधी करनी है तीनो निडल्स की लाइन हुआ झाते हैं तो नहीं है तो …श्मा है कि बल्स को तो करना सेचल अ Förman कर दोथ कि लाएंगेध्धत कर साजंड से लाएंगे पाएंगे हैं में थसी खाल फरेगशी जल्स करना से लाएंगे हैं संपया जिल है घुद्च्ञर खाल बहुते हम स्बस्द्टड़े हैं यह देखिए हमने यहां पे यह लाइन पूरी तीनों की सीधी कर लिए अब फिर से वही यहां पे और यहां पे गटाऊंगी और इन दोनों के यहां पे और इसके लास्ट में गटाऊंगी यानि कि एक बार गटा रही हूं एक बार नहीं गटा रही हूं पर हमेशा स्टार्ट एंड में ही आपने गटाना है जैसे ये फंदे को आप सीधा करके ये दो फंदों को आपने दो का एक करना है ऐसे फिर लास्ट में दो का एक करना है इसी तरीके से अब हमें उपर तक करते जाना है उपर हमारे पास जो है दोनों फंदों में बारा बारा यानि कि 24 फंदे रहन कर लिया आप यह जो दो फंदे हैं इन्हें आपने इस तरीखे से तो का एक करना है पिर इन दो सलाइयों में यहां पे और इसके यहां पे करना है इसे सीधा किया इन दोनों को आपने ऐसे से दो का एक किया फिर यह वाली सलाइके तो पूरे फंदे सीधे बुनने हैं अब इस वाली सलाइके एंड में करना है इस वाली सलाइके एंड में करना है यह देखिए अब यह जो दो फंदे हैं इनको दो का एक करेंगे अब मैं यह बतातू दोनों पैर जो है एक जैसे बनेगे अब इसकी अगली लाइन तो पूरी सीधी जाएगी उसमें गटाएंगे नहीं अगली लाइन में ऐसी करेंगे ऐसा करते वेइस वाल यहां आपके पास 12 होने चाहिए और बैक में दोनों और सलयों को मिला एक जैसे बनेगे तो मैंने यह ब объяс बना के रखा हुए AMY कि यह देखेगा यहां पे 12 ऐसे वाद मैं आध मैंने हज़ है इसलोंगी will say मैं अपने चैनल पर बता चुकिए सब्धारें निकार करैसे उतारेंगे और इस दूसरे राले फंद्रे में से हम ऐसे से लाई दाह यह देखिए थोधा टाइट अब यह जो नेक्स्ट वाला पैक वाला हैSP 혼자 को है ये और इसके सेकंड वाले फंदे में से ऐसे अब फिर से वही ये उतारा और इसमें से आपने ऐसे डाला और ये बैक वाले में से ऐसे उतारा और सेकंड वाले फंदे में से इस तरीके से डाला अब सारे फंदे आपने ऐसे ही बंद करने हैं झाल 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 यह देखें लास्ट में आगए यह देखेंगे आप इस तरीके से बंद हुआ है बहुत बढ़िया तरीके से यह ऐसे लास्ट का ऐसे अब यह देखें यह हो गया अब इसे हमने अंदर डालके बंद कर देना है करीओ कर्या झाल कर्यू झाल कैल लुट कर दो चलिए देखिए इस तरी के से पंडूगे आपका यह देखेगा दीए कितने बढ़ीया तरी के से बन गया है आपेदेखिए जैसे यह बजार से जब आप सोक्स लाते हो जैन जाएंट सक्स लाते हो इसी तरी के से सिला हुआ देखिए तो इस तरीके से यह जैंट सॉक्स जो है बनती है तो चलिए फिर बनाईए और शेर जरू किजेगा सब के साथ थैंक यू